नमस्कार दोस्तों, विमल विपरीत राजयोग के बारे में बात करेंगे। विमल विपरीत राजयोग एक ऐसा योग होता है जो द्वादश भाव कुंडली का जो होता है, यहाँ से निर्मित होता है। द्वादश भाव कुंडली का अच्छा भाव नहीं माना जाता है, ये व्यय भाव होता है। व्यय भाव होने के कारण यहाँ का स्वामी जो होता है, इसकी जब महादशा आती तो अच्छे रिजल्ट नहीं देते हैं और बहुत ख़राब रिजल्ट देते हैं। लेकिन कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं जिसमें ये बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं और विमल नामक विपरीत राजयोग का निर्माण यहाँ से हो जाता है। तो कैसे निर्माण होता है और इसका क्या फल होता है, आइए इसके बारे में जानते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, कुंडली में छः आठ बारह भाव अच्छे भाव नहीं होते हैं, ये खराब भाव माने गए हैं, त्रिक भाव माने गए हैं। कुंडली में छः आठ बारह भाव की जो ग्रह इनके स्वामी जो होंगे वो अपनी महादशा में आपको बहुत काफ़ी ख़राब रिजल्ट देते हैं, अच्छे रिजल्ट नहीं देते हैं और बहुत कठिनाइयों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस बन जाती हैं जिनमें ये एक योग निर्मित कर देते हैं। इसमें विपरीत राजयोग का निर्माण होता है और विपरीत राजयोग अपने लाइफ में व्यक्ति को काफ़ी तरक्की देता, बहुत ही तरक्की देता है। इसके बारे में काफ़ी वीडियो चैनल के ऊपर हैं, आप देख सकते हैं। तो इसमें छठे भाव से जो विपरीत राजयोग बनता है उसको हर्ष नामक विपरीत राजयोग, और आठवें भाव से बनता है वो सरल नामक विपरीत राजयोग, और द्वादश भाव से जो बनता है वो विमल विपरीत राजयोग कहते हैं। विमल राज राजयोग जब बनता है तो इसके बनने की कंडीशंस ये होती हैं कि अगर दस बारहवें भाव का स्वामी जो होता है, वैसे तो अगर इसके भाव का स्वामी अब ग्रह दशा इसकी चलेगी, महादशा चलेगी तो अपने काफ़ी बुरे रिजल्ट देते हैं। लेकिन ये कंडीशन होती है अगर इसके स्वामी छः आठ और बारह में ही कहीं बैठे होते हैं, छः आठ बारह भाव जो हैं ये खराब भाव हैं, और बारहवें भाव का स्वामी छः आठ और बारह इन्हीं तीनों भाव में कहीं बैठा हुआ है, तो ये समझ लीजिए आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। आने वाले समय में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। ये विमल विपरीत राजयोग नामक बना देता है, बहुत अच्छा राजयोग बना देता है। क्योंकि विमल विपरीत राजयोग ऐसा योग है जब व्यक्ति का जीवन में जो भी व्यक्ति होता है जीवन में ये सोच लेता है कि अब हमारे जीवन में कुछ होने वाला नहीं है, कुछ भी नहीं होने वाला है, अभी काफ़ी डिप्रेशन में चला जाता है व्यक्ति और परेशान हो जाता है, हर तरफ हाथ पांव मारता है, लेकिन उसको कोई भी मतलब आने वाले समय में उसको लाइफ में कोई ऐसा कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा होता है कि वो लगता है कि वो तरक्की कर जाएगा या कुछ हो जाएगा, उसकी ज़िंदगी में बदलाव हो जाएगा। लेकिन ऐसा होता है कि विमल विपरीत राज, राजयोग जो है, जब इसकी जो ग्रह बना रहे होते हैं, इसकी महादशा जब आती है तो एकदम से परिवर्तन होता है व्यक्ति का और व्यक्ति एकदम से ऊंचाइयों पर पहुँच जाता है। ऐसा देखा गया है, एकदम से ऊंचाइयों पर पहुँचा है, क्योंकि ये तीनों भाव जो हैं, जो योग बनाते हैं, हर्ष और सरल और विमल योग, इसके तीनों के अलग अलग रिजल्ट देने के फल जो हैं, इसके मिलने के तरीके हैं। जैसा कि छठे भाव से, छठा भाव जो होता है, किसी की बीमारी से आपको बहुत बड़ा फ़ायदा हो जाएगा। कोई भी बीमार हो जाए और उसकी जगह पे आप जॉब आपको मिल जाए या किसी भी प्रकार से हो सकता है ये। इसी प्रकार से आठवां भाव जो होता है, आठवां भाव जो होता है, यहाँ से आपको किसी की मृत्यु से फ़ायदा होगा और वो मृत्यु से आपको विरासत में कुछ मिल जाए। इस प्रकार से कई चीज़ें होती हैं जिनसे आपको फ़ायदा हो जाएगा, बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। इसी प्रकार से जो द्वादश भाव से विमल विपरीत राजयोग बनता है, इससे आपको विदेश जाने का मौका है। फॉरेन से एकदम से आपको जाने का मौका मिल गया या फिर फॉरेन से संबंधित कोई बिजनेस हो गया, एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस हो गया, या कहीं से भी आपको फॉरेन से संबंधित बहुत बड़ा फ़ायदा मिल गया। इस प्रकार से आपको फ़ायदे यहाँ से मिलेंगे और बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है। बारहवें भाव से अगर विमल विपरीत राजयोग आपकी कुंडली में बन रहा है तो इसके द्वादश भाव का स्वामी इसमें देखिए आप कि छः, आठ और बारह भाव में कहीं अगर बैठे हुए हैं, लेकिन इसके लिए कुछ कंडीशंस होती हैं। कंडीशंस में वो बहुत ज़रूरी होती हैं, वो कंडीशंस लागू होना। विमल विपरीत राजयोग आपको संपूर्ण फल देगा, लेकिन वो कंडीशंस अगर आपकी कुंडली में लागू नहीं हो रही हैं तो आप ये समझ लीजिए कि आपको रिजल्ट मिलेगा, लेकिन कहीं ना कहीं से पूर्ण रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। क्योंकि ये कंडीशंस ऐसी होती हैं जिनके एक, तीन, चार नियम इसके बताए गए हैं। अगर उसमें से एक भी नियम या दो भी नियम कम है तो आप ये समझ लीजिए कि जो आपको संपूर्ण फल मिलना है उसमें कहीं ना कहीं से कमी आ जाएगी और आपको वो फल मिल नहीं पाएगा। तो इसलिए इन कंडीशंस को देखना बहुत ज़रूरी होता है। इन कंडीशंस को जानने जानने के लिए आप पिछला वीडियो भी देख सकते हैं। फ़िलहाल मैं शॉर्ट में इसमें बताए देता हूँ आपको। पिछले वीडियो में आप जो प्लेलिस्ट पे जाके और इसमें वीडियो विपरीत राजयोग के पड़े हुए हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल शॉर्ट में आपको बता देते हैं कि इसके जो भी आपकी कुंडली में ये नियम लागू हो रहे हैं तो आप इनको देख लें।
विपरीत राजयोग के लिए कुछ ज़रूरी बातें होती हैं, इसको नियम आप समझ लें या ज़रूरी बातें समझ लें, क्योंकि नियम जब कोई चीज़, कोई भी ऐसा प्रकरण या होता है, उसमें नियम अगर बना दिए जाएँ, किसी चीज़ के अगर नियम बन जाते हैं तो व्यक्ति जो होता है उस पर ज़्यादा ध्यान देता है। और इसको आप ज़रूरी कुछ बातें हैं जो आप अपनी कुंडली में देख सकते हैं, अगर ये बातें लागू हो रही हैं तो आप समझ लीजिए कि आपको विपरीत राजयोग, विमल विपरीत राजयोग का संपूर्ण फल मिलेगा। सबसे पहले आप देखें कि लग्न का स्वामी, लग्न का स्वामी आपकी कुंडली किसी भी लगन की हो और विमल विपरीत राजयोग अगर आपकी कुंडली में बन रहा है तो लग्न का स्वामी जो है उसकी डिग्री कितनी है देख लें। डिग्री अगर जीरो से दस के बीच में है तो ख़राब है और दस से ऊपर है और बीस के अंदर है तो बहुत अच्छा है। और इसके बाद आप देखें कि लग्न का स्वामी जो है किस भाव में बैठा हुआ है। अगर वो अच्छे भाव में बैठा है, अच्छा भाव मतलब है केंद्र भाव में है या बारह ग्यारहवें भाव में है या दूसरे भाव में बैठे हुए हैं, तब भी अच्छा माना जाता है, क्योंकि ये भाव अच्छे माने गए, आय भाव है और धन का भाव है, केंद्र के भाव में बैठा है या पंचम भाव में बैठे हैं तो ये भाव अच्छे माने जाते हैं कुल मिला के और यहाँ से अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। इसके अलावा नक्षत्र स्वामी आप देखें जो ग्रह विपरीत राजयोग बना रहे हैं आपकी कुंडली में, विपरीत राजयोग, विमल विपरीत राजयोग बना रहे हैं, सॉरी, तो इनके नक्षत्र स्वामी आप देख लें, जो भी ग्रह है उनके नक्षत्र स्वामी आप देखें और वो नक्षत्र स्वामी को आप देखें कि कुंडली में कहाँ बैठे हैं, उनका भी अच्छे भाव में बैठना ज़रूरी है, क्योंकि नक्षत्र का बहुत बड़ा रोल होता है। व्यक्ति जो होता है नक्षत्रों को पहले देखता है, उन्हीं के हिसाब से महादशाएं चलती हैं, उसके बाद नक्षत्रों को भूल जाता है। और नक्षत्र को देखना बहुत ज़रूरी है। नक्षत्र के हिसाब से जो होते हैं उसके फल मिलते हैं। जहाँ पे नक्षत्र स्वामी बैठे होंगे उस भाव के हिसाब से भी व्यक्ति को फल मिलते हैं, इसलिए नक्षत्र स्वामी को आप ज़रूर देखें। इसके अलावा जो ग्रह आपकी कुंडली में विमल विपरीत राजयोग बना रहे हैं उसको आप देखें कि राहु, केतु या शनि से पीड़ित हैं या नहीं है, या मंगल से, ये युति द्वारा हों, उनके साथ में ये ग्रह बैठे हों या फिर दृष्टि के द्वारा हों, इनकी दृष्टियां इन ग्रहों की पाप दृष्टि, पाप दृष्टियां इनके ऊपर पड़ रही हों, तो समझ लीजिए कि ये अच्छा है, ये ज़रूरी है। पीड़ित होना ज़रूरी है। यहाँ पे जो ग्रह हैं उनको पीड़ित होना बहुत ज़रूरी है। अगर पीड़ित हैं तो ये आपको संपूर्ण फल देंगे और अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो ग्रह बैठा होगा अगर पीड़ित नहीं है तो आपको संपूर्ण फल नहीं दे पाएगा। पीड़ित होना यहाँ के लिए बहुत ज़रूरी बताया गया, शास्त्रों में ऐसा बताया गया है। इसके अलावा आप ये देखें कि भावचलित कुंडली, भावचलित कुंडली जानते होंगे आप। भावचलित कुंडली में देखें कि जो ग्रह आपकी कुंडली में विमल विपरीत राजयोग बना रहे हैं वो ग्रह भावचलित कुंडली में उनकी क्या स्थिति है।
क्योंकि भाव चलित कुंडली में ज़्यादातर आप जानते होंगे कि ग्रह आगे और पीछे खिसक जाते हैं। इसका, इसके भी नियम है, इसके बारे में भावचलित कुंडली के, के बारे में पिछले वीडियो में बात हुई है, उसको आप देख सकते हैं। वो आगे पीछे जो है भाव में चले जाते हैं ग्रह, क्यों जाते हैं? तो अगर आगे पीछे गए हुए हैं और उस ग्रह की स्थिति उस भाव में नहीं है, जो भाव आपकी कुंडली में ये विमल विपरीत राजयोग बना रहा है, तो आप ये समझ लीजिए फिर उस भाव का वो रिजल्ट नहीं दे पाएंगे, और उस भाव का जब रिजल्ट नहीं देंगे तो विमल विपरीत राजयोग का आपको संपूर्ण फल फिर नहीं मिलेगा। भाव चलित कुंडली बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको देखना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपनी कुंडली में देखें, और कुल मिला के विमल विपरीत राजयोग बहुत अच्छा योग है। एक से बढ़कर एक ऐसे लोग हुए हैं जिनकी कुंडली में ये योग हुआ और वो बिल्कुल ऊंचाइयों तक पहुंच गए, बहुत ऊंचाइयों तक पहुंच गए और बिल्कुल निराश हो गए थे अपने जीवन से, इस प्रकार से टूट गए थे और उसके बाद वो बिल्कुल ऊंचाइयों पर पहुंचे हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल से जुड़ जाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, एक नए टॉपिक पर बात करेंगे और हर संभव कोशिश होगी आपको अच्छे से बारीक महीन तरीके से हर सब्जेक्ट के ऊपर बहुत विस्तृत चर्चा करें आपसे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद मित्रों।